साधियों नमस्कार मैं प्रतीक चौधिर एडवोकेट चौधिरी लीगल एसोसेट से आपका स्वागत वेलकम करता हूं आज का वीडियो बहुत महत्पूर्ड होने वाला है उन आर्टी आई एक्ट विस्टों के लिए उन आर्टी आई कार्य करता हूं के लिए जिनको के आर्टी आई का आवेदन देने के बाद से जान से मारने की और तरह तरह की धंकियां मिलती हैं तो ऐसे मैं यह बड़ा सवाल है कि वह क्या करें कैसे अपने आपको सुरक्षित करें कैसे धंकी देने वाले के विरुद्द कारवाई करें और क्या कारवाई करें कहां पर करें और उनके अधिकार क्या है तो आज का वीडियो बहुत महत्रपूर्ण बहुत होने वाला है आप लोग बने रहे चौधरी लिगल आस्वसीयेट पर और और जो नए और पुराने वीवर्स हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट कर दूँ अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह तुरन ततकाल रूप से चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो आए देर ना करते हूं आजकर वीडियो उसको शुरू करते हैं कई सारे मेरे भागों से जान से मारने की द्हूंब जूटे मुकत्म हिए फसाने की द्हूंब या और तरह तरह द्हूंब कि लगातार मिल रही हैं मैं क्या करना अंचित को जगाने करना और समाच को जगाने वाले लोगों के लिए भारस् transferring कई कई तो पूर एक पूर्वर कानून जिसका नाम है विष्ट कि यानि कि जो लोग वे लोग यो भारत में लोगुंझे को जगाने काLouश करते हैं लोगों के अधिकारीं लड़ाईए को लड़ते है वे सारे लोग विष्ट कैलाएंगे और उनको कोई धमकी देगा और उनके प्राणों पर कभी कोई संकट आएगा तो वे लोग विसिल विलॉवर एक्ट के तहित कारवाई कर पाएंगे संबंदित जो लोग धमकी दे रहे हैं या जूटे मुकद में फसाने कोशिस कर रहे हैं उनके खिलाब कारवाई कर पाएंगे और अपने प्राणों को सुरक्षित कर पाएंगे तो अगर आपको कोई दे रहा है धंकी भूटे मुगद में फसाने की या किसी भी तरीके से आपको जान से मारने की या कोई भी धंकी आपको दे रहा है तो आप सबसे पहले अपने नजदी की पुलिस थाने में जाएं वहां पर संबंदित के विरुद्ध आप अपनी रिपोर्ट को दर्ज करवाएं दूसरा ओप्शन आप पुलिस हेल्प लाइन नंबर जो होते हैं 112 नंबर वहां अपनी शिकायत को 112 नंबर क आप इस विशह पर सीधे राज्य सूचना आयोक को या मानिया सुप्रीम कोट के जो सीजी आई है वे सीजी आई सुप्रीम कोट के सीजी जो होते हैं वह फंडामेंटल राइट्स जो आपके हैं उनके संद्रक्षक हैं आपका आटि जो एक्ट है वह सेक्षन 21 से निकलता है राइट्टू लाइफ और लिवर्टी जो है इंडिन कॉंस्टूशन का उससे रटी गवर्न होता है वहां से रटी की शुरुवात हुई है तो आप देश के सर्वोच्च नयाले के जो सबसे जो मुख्य नयाइदीश हैं सीजी आई उनको राज्य सूचना आयोक के जो आप आपको धमका रहा है उस पर कारवाई की मांग कर सकते हैं आप पुलिस में अगर रिपोर्ट लिखाते हैं तो आपको दराने धमकाने की रिपोर्ट लिखानी है और आपको यह भी उसमें दर्ज करवाना है कि विशिल ब्लोवर एक्ट के तहत मुझे सुरक्षा प्रदान कर करेगा आपके उपर कोई हमला कराने की हिम्मत नहीं करेगा और आप स्वतंत्र रूप से निर्भीक हो करके समाज में रह पाएंगे जी पाएंगे और सम्बंदित जक्ति के विरुद्ध कारवाई होगी और वह उपनी जेल जाएगा जमानत कराएं तो यह आपका अधिकार है अदिकारों को जानी अपने अधिकारों को पहचानिए आपकी अधिकारों की लड़ाई लड़ना ही मेरा मुक्य मकसद है मैं हर उस आदमी की dolality लड़ने को तयार हूं लड़ भी रहा हूं जो समाज का पिषड़ा और गरीव और वंचित तबका है उनकी लड़ाई लड़ने को मैं 24 घंटे तयार हूं मैं और मेरी पूरी टीम इसमें लगे हुए हैं तो जो बिल्कुल बास्तविक रूप से पिषड़े हैं वंचित समाज करके उनकी मदद ले सकते हैं क्योंकि हमारे पास इतने संसादर नहीं कि हम सब लोगों की मदद कर पाएंगे आप लोगों के प्यार और सहयों के कारण आज हम अक्रीबन 30,000 का आंकड़ा पार कर चुके अपने सब्सक्राइबर का इसके लिए आप सबको बढ़ाई देता अपना प्यार ऐसे यह बनाई रखें बने रहें चौधरी लीगल एसोसियेट्स पर और आज के वीडियो में आपको कोई सुझाव या कोई कमेंट कोई सवाल आपको पूछना हो आप कमेंट बॉक्स में वाट्स अप पर हमें लिख करके पूछ सकते हैं जै इन जै भारत न आम शकार